महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के बीच लड़ाई जारी है। नई सरकार को बने हुए एक महीने से ज्यादा का समय हो गया है, लेकिन यहां पर सियासी संग्राम रुकने का नाम नहीं ले रहा। एक तरफ जहां सामना के सहारे शिवसेना भाजपा पर आक्रामक तेवर अपनाए हुए है, तो वहीं दूसरी तरफ शिंदे और फडणवीस की सरकार उद्धव ठाकरे की उन तमाम नीतियों को बदलने में लगी हुई है जो उन्होंने सत्ता में रहते हुए बनाई थी। इसी कड़ी में शिंदे सरकार ने बड़ा फैसला लिया है, जिससे ठाकरे गुट बौखला गया है। सूत्रों के अनुसार cm eknath shinde ने राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी को पत्र लिखकर अनुरोध किया है कि सरकार उन 12 एमएलसी के नाम वापस लेना चाहती जो पिछली महाविकास अघाड़ी सरकार द्वारा दिए गए थे। सूत्रों की माने तो पिछली एमवीए गठबंधन सरकार की ओर से उपलब्ध कराए गए नामों की सूची वापस ले ली गई है। एकनाथ शिंदे जल्द ही एमएलसी की नई सूची जारी कर सकते हैं। आपको बता दें कि पिछली सरकार ने उन 12 नामों को की लिस्ट दी थी जिन्हें राज्यपाल कोटे के तहत महाराष्ट्र विधान परिषद में नामित किया जाना था। हालांकि राज्यपाल ने 2 साल से अधिक समय पहले मिली इस सूची पर अब तक कोई फैसला नहीं लिया है। शिवसेना के एकनाथ शिंदे गुट और उद्धव ठाकरे गुट के बीच खींचतान का सिलसिला जारी है। 30 तारीख को ठाणे के पूर्व महापौर और शिवसेना के एकनाथ शिंदे धड़े के प्रवक्ता नरेश म्हास्के ने मुंबई के शिवाजी पार्क में वार्षिक दशहरा रैली के लिए प्राधिकारियों से अनुमति मांगने के लिए उद्धव ठाकरे गुट की आलोचना की थी। उन्होंने कहा था कि ठाकरे गुट संस्थापक दिवंगत बाल ठाकरे के सिद्धांतों और विचारधारा को भूल गया है और ये रैली करने का उन्हें कोई अधिकार नहीं है। शिवसेना की वार्षिक दशहरा रैली राज्य के प्रमुख राजनीतिक कार्यक्रमों में से एक है और इसे बाल ठाकरे के तेज तर्रार भाषणों के लिए जाना जाता है। इससे पहले उद्धव ठाकरे ने कहा था कि उनकी पार्टी वार्षिक रैली करेगी। महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा था कि शिव सैनिकों ने राज्य के विभिन्न हिस्सों से शिवाजी पार्क आने की तैयारियां शुरू कर दी हैं। शिवसेना की वार्षिक रैली शिव तीर्थ में होगी। शिवाजी पार्क को शिव तीर्थ भी कहते हैं शिवसैनिक। गौरतलब है कि शिवसेना शिवाजी पार्क को शिव तीर्थ इसलिए भी कहती है क्योंकि ये शिवसेना के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जगह है। ये किसी तीर्थ से कम नहीं है शिव सैनिकों के लिए। और दशहरे पर यहाँ होने वाला भाषण ये तय करता है कि शिवसेना की ताकत क्या है और कौन उनका प्रतिनिधित्व कर रहा है। ये परंपरा बाला साहब ठाकरे के समय से शुरू हुई थी और उनके सारे के सारे तेज तर्रार भाषण इसी जगह पर दिए गए। महाराष्ट्र में शिवसेना के उद्धव ठाकरे और एकनाथ शिंदे गुट के बीच दशहरा रैली की जगह को लेकर चल रहे विवाद के बीच एनसीपी प्रमुख शरद पवार ने भी मुख्यमंत्री शिंदे को नसीहत दे दी कि रैली को लेकर किसी के किसी भी तरह के टकराव से बचना चाहिए। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री को टकराव के रास्ते से बचना चाहिए और सभी को साथ लेकर चलना चाहिए। दादर के शिवाजी पार्क में हर साल शिवसेना की दशहरा रैली निकाली जाती है। इस बार शिवाजी पार्क शिवसेना में उद्धव गुट और एकनाथ शिंदे गुट के बीच राजनीतिक युद्ध का अखाड़ा बनने जा रहा है और 5 अक्टूबर को दशहरा है। अब की बार यहां किसकी रैली होगी ये कहना मुश्किल है।
महाराष्ट्र में अक्टूबर में होने वाले शिंदे फडणवीस सरकार के दूसरे कैबिनेट विस्तार के वक्त कांग्रेस को भी बड़ा झटका लग सकता है। सूत्रों का कहना है कि कांग्रेस के दो पूर्व मंत्री नए मंत्रिमंडल में शपथ ले सकते हैं। इसमें से एक पूर्व मुख्यमंत्री हैं। इसके साथ ही कांग्रेस के कुछ विधायक पार्टी छोड़ भाजपा में जा सकते हैं। सूत्रों का कहना है कि विधान परिषद चुनाव में कांग्रेस के सात विधायकों ने भाजपा को वोट दिया था, जिससे कांग्रेस के उम्मीदवार चंद्रकांत हांडोरे चुनाव हारे थे। वहीं शिंदे सरकार के फ्लोर टेस्ट के वक्त कांग्रेस के 10 विधायक सदन में गैर हाजिर थे। शिंदे बीजेपी सरकार के फ्लोर टेस्ट के दौरान अशोक चव्हाण के नहीं पहुंचने के चलते पार्टी आलाकमान उनसे काफी नाराज चल रहा है। अशोक चव्हाण के भी महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस नेतृत्व से काफी नाराज होने की खबरें हैं। ऐसे में अशोक चव्हाण के भी बीजेपी में शामिल होने की अटकलें लगातार तेज हो गई हैं। बीते दिनों कांग्रेस नेता मिलिंद देवड़ा, विधायक अमीन पटेल और जीशान सिद्दीकी ने भी देवेंद्र फडणवीस से मुलाकात की थी। इस मुलाकात के बाद इन तीनों के भी बीजेपी में शामिल होने की चर्चाओं का दौर शुरू हो गया था। दरअसल मिलिंद देवड़ा कांग्रेस में भले ही हैं, लेकिन पिछले कई सालों से वो तटस्थ भूमिका में रहे हैं। साथ ही पार्टी के कई फैसलों का विरोध भी करते रहे हैं। असलम शेख के फडणवीस से मुलाकात करने के बाद ये चर्चा है कि वो बहुत जल्दी बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। असलम के 2019 के विधानसभा चुनाव के दौरान भी बीजेपी में शामिल होने की जबरदस्त चर्चा थी। अब इन दोनों चीजों को समझें तो कुल मिलाकर शिंदे और फडणवीस इस वक्त एक जबरदस्त एक्शन प्लान पर काम कर रहे हैं। वो कांग्रेस और उद्धव गुट किसी को भी मजबूती के साथ खड़े नहीं होने देना चाहते हैं। लिहाजा चाहे एमएलसी की लिस्ट हो, चाहे दशहरा रैली हो, या फिर कांग्रेस के बागियों को अपने साथ मिलाने के प्रयास हो, इन सभी प्रयासों में एकनाथ शिंदे और देवेंद्र फडणवीस जमकर जुटे हुए हैं। देखना होगा कि शिंदे और फडणवीस की सरकार को मजबूत करने के लिए ये कदम कितने कारगर सिद्ध होते हैं और इस सब के बीच में शिवसेना की असली लड़ाई को क्या एकनाथ शिंदे जीत पाते हैं या नहीं।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएँ खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।